द लीडर के सतरंगी दुनिया शो में आपका स्वागत है। आलिया भट्ट अभिनीत फिल्म गंगूबाई शुक्रवार को रिलीज हो रही है, लेकिन रिलीजिंग से पहले ही ये मूवी काफ़ी सुर्खियां बटोर चुकी है, चाहे इसके नाम पर छिड़ा विवाद हो या आलिया भट्ट का दमदार अभिनय। गंगूबाई कठियावाड़ी फिल्म के नाम का मुद्दा सुप्रीमकोर्ट तक भी पहुंचा, जहां कोर्ट ने नाम में बदलाव की बात कही। तो बॉलीवुड की विवाद क्वीन कंगना रनौत ने भी गंगूबाई के बहाने आलिया भट्ट को निशाने पर लिया। इन्हीं विवादों के कारण गंगूबाई रिलीजिंग से पहले ही चर्चा में आ गई और दर्शकों को इसकी रिलीजिंग का बेसब्री से इंतजार है। आलिया ने जिन गंगूबाई का किरदार अदा किया है, आखिर वह थी कौन, पहले ये जान लेते हैं। दरअसल फिल्म Mumbai की माफिया क्वीन के तौर पर मशहूर गंगूबाई कठियावाड़ी की असल जिंदगी के इर्द गिर्द घूमती है। गंगूबाई कठियावाड़ी मशहूर माफिया क्वीन थी। उनका जन्म गुजरात के कठियावाड़ में एक संभ्रांत परिवार में हुआ था। उनका असली नाम Ganga हरजीवन दास था। जवानी में वे bollywood कलाकार बनने का सपना देखा करती थीं और इसके लिए Mumbai भी जाना चाहती थीं। 16 साल की उम्र में Ganga को अपने पिता के अकाउंटेंट रमणीक लाल से इश्क हो गया। उसके साथ कठियावाड़ से Mumbai आ गईं। Mumbai आकर Ganga और रमणीक ने शादी कर ली, लेकिन चंद रोज बाद ही रमणीक ने Ganga को तलाक दे दिया। इतना ही नहीं, उसने Ganga को 500 रुपये में कोठे पर बेच दिया। इससे Ganga की जिंदगी तबाह हो गई और वह वेश्यावृत्ति में आ गई। Mumbai के रेड लाइट इलाके में गंगाबाई की नई जिंदगी शुरू हुई। हुसैन जैदी की माफिया क्वींस ऑफ Mumbai नाम की किताब के मुताबिक गंगूबाई का Mumbai के सबसे बड़े रेड लाइट इलाके कमाठीपुरा में बहुत बड़ा नाम हुआ करता था। कहा जाता है कि Mumbai के बड़े माफिया गंगूबाई के ग्राहक थे। 1960 के दशक में Karmeem Lala Mumbai माफिया में एक ताकतवर नाम हुआ करते थे। उनका नाम हाजी मस्तान और बरदराजन जैसे बड़े माफिया सरगनाओं के साथ लिया जाता था। Karmeem Lala भी कमाठीपुरा इलाके में आया करते थे। किताब के मुताबिक गंगूबाई का Karmeem Lala के गैंग के किसी आदमी ने दुष्कर्म कर दिया था, जिसके लिए गंगूबाई Karmeem Lala के पास इंसाफ मांगने गई थी। बाद में गंगूबाई ने Karmeem Lala को राखी बांधकर भाई बना लिया, जिसके बाद Karmeem Lala ने गंगूबाई को कमाठीपुरा इलाका दे दिया। यहीं से गंगूबाई माफिया क्वीन बन गईं और जिस देह व्यापार की वह शिकार हुई थी उसकी मालकिन भी। लेकिन यह गंगूबाई के जीवन का केवल एक ही पहलू है। कमाठीपुरा इलाका मिलने के बाद गंगूबाई वहां की रानी तो बन गईं, लेकिन उन्होंने कभी भी अपनी ताकत का इस्तेमाल लड़कियों और महिलाओं के खिलाफ जबरन देह व्यापार करवाने के लिए नहीं किया, बल्कि गंगूबाई ने सेक्स वर्कर्स के लिए बहुत सारे काम किए ताकि उनकी ज़िंदगी बेहतर हो सके। बहरहाल गंगूबाई रुपहले पर्दे पर एक बार फिर से धमाल मचाने को तैयार हैं।
The experience was really overwhelming. It's always very special watching the film with the audience, 750 people in one theatre. Uh, and I think they really enjoyed it. You could get a sense from their energy by the end of the film.